जब भी किसी भी राज्य में नई सरकार आती है तो पुरानी सरकार के फैसलों का रिव्यू किया जाता है, योजनाओं का रिव्यू होता है, योजनाओं के नाम बदले जाते हैं, योजनाएँ बंद की जाती हैं और नई योजना चालू करने के आश्वासन दिए जाते हैं। जिस तरीके से कांग्रेस सरकार प्रदेश की भजनलाल सरकार पर आरोप लगा रही है, जिस तरीके से कांग्रेस प्रदेश की भजनलाल सरकार पर आरोप लगा रही है कि कांग्रेस शासित राज्य व्यक्त के व्यक्त Rajasthan में कुछ योजनाएँ जो चालू की गई थी उन्हें बंद किया गया है, उनके नाम बदले गए हैं। तो हालाँकि loksabha chunav तक तो भजनलाल सरकार ने किसी बड़ी योजना को बंद नहीं किया, लेकिन अब कहा जा रहा है चिरंजीवी योजना में कुछ बदलाव किए गए हैं। साथ ही सब्सिडी वाला मामला जो था बिजली में वो भी थोड़ा कम किया गया है। चार बड़ी योजनाओं के नाम बदले गए हैं, एक छोटी योजना बंद भी की गई है। इसी पे बात करेंगे। नमस्कार, मैं प्रदीप हूं, आप thinq 360 देख रहे हैं। कई योजनाओं में मिलने वाले लाभ को कम करने की बात आई है। ओल्ड पेंशन स्कीम पे बात करते हैं। अशोक गहलोत ने यह कहा था 2004 से पहले की जो पेंशन स्कीम थी, यानी कि जिस तरीके से लोगों को या कर्मचारियों को जो लाभ मिलता था वो वापस किया जाएगा। लेकिन भाजपा न्यू पेंशन स्कीम पे बात कर रही है। इसके अलावा अगर योजनाओं की बात करें तो 50,000 पदों पर महात्मा गांधी सेवा प्रेरक भर्ती 2023 को भाजपा निरस्त कर चुकी है। इसके अलावा राजीव गांधी शहरी ग्रामीण ओलंपिक खेल योजना बंद हो गई है। इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना और इंदिरा गांधी स्मार्टफोन योजना भी बंद करने की तैयारी। तो सत्ता संभालते ही योजनाओं के नाम बदलने, योजनाओं पे चर्चा का काम शुरू हो गया है। अन्नपूर्णा योजना जो थी, श्री अन्नपूर्णा योजना, उसका नाम इंदिरा रसोई किया गया था। तो जब पहला फैसला योजनाओं वाला लिया गया तो 15 दिसंबर को जब भजनलाल शर्मा शपथ लेते हैं तो करीब 20 दिन बाद 5 जनवरी 2024 को उन्होंने इंदिरा रसोई योजना का नाम जो है वो श्री अन्नपूर्णा योजना कर, कर, कर दिया था, घोषणा कर दी थी। और जो फायदा जो मिल रहा था, इंदिरा रसोई का नाम बदलकर सरकार ने इसमें भोजन की मात्रा 150 ग्राम बढ़ाई थी, लेकिन अब एक व्यक्ति को मिलने वाली थालियों की संख्या घटा दी गई है। पहले एक व्यक्ति एक समय में दो थाली भोजन ले सकता था, लेकिन अब एक समय में एक ही थाली मिल सकेगी। इसके अलावा चिरंजीवी योजना जिसका मैं जिक्र कर रहा हूं, बड़ा हंगामा भी कटा। डॉक्टर्स ने कहा, कई डॉक्टर्स ने कि इस सदी की सबसे घटिया योजना है, लेकिन अशोक गहलोत उस पर पलटवार करते हैं और कहते हैं कि यह मिसलीडिंग किया जा रहा है। चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना का नाम बदल दिया गया और उसे केंद्र की आयुष्मान योजना में मर्ज कर दिया गया। उसका नाम मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना, मां योजना कर दिया गया है। तो यह भी है कि सुविधा का दायरा भी इसमें कम किया गया है। पचास लाख तक मुफ्त इलाज की सुविधा जो है बताया जा रहा है पांच लाख तक कर दी गई है। सीएम भजनलाल शर्मा कह रहे हैं कि वे इस योजना जल्द ही दायरा बढ़ा के दस लाख तक करेंगे और बाद में इसे पच्चीस लाख तक भी लेके जाएंगे। चूंकि ये केंद्र में ही मर्ज की गई है योजना, केंद्र की योजना पहले से चल रही थी, तो सीधे तौर पे एक यह भी प्रतीत होता है कि योजना चिरंजीवी बंद है। इसके अलावा राजीव गांधी स्कॉलरशिप वाला जो मामला था, विदेश में पढ़ाई के लिए जो छात्र छात्राओं को scholarship, Rajiv Gandhi scholarship for academic excellence, उसका नाम बदल के भी स्वामी विवेकानंद स्कॉलरशिप for academic excellence कर दिया गया है। इस योजना में 500 स्टूडेंट्स को विदेश में पढ़ाई के लिए स्कॉलरशिप दी जाती थी। ज्यादातर आईएएस, आईपीएस, आरपीएस अधिकारियों के बच्चे गए थे। पहले दो जो रिपोर्ट आई थी उसमें आम आदमी तक इसका फायदा कम ही पहुंचा था, लेकिन सरकार ने अब इस योजना में 300 स्टूडेंट को ही स्कॉलरशिप देने का निर्णय तय किया और शेष 200 स्टूडेंट को देश के संस्थानों में स्कॉलरशिप दी जाएगी। जल स्वावलंबन योजना को राजीव गांधी जल स्वावलंबन योजना किया गया था, जिसे बदल के मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना कर दिया गया है। इसके अलावा बड़ी योजनाओं में एक राजीव गांधी युवा मित्र योजना थी, जिसे बंद कर दिया गया है। प्रेरक भर्ती भी निरस्त कर दी गई है। राजीव गांधी युवा मित्र इंटर्नशिप योजना पांच हजार युवा मित्रों को हटा दिया गया, इसको लेकर आंदोलन चल रहा है। तो पचास हजार पदों पर जो महात्मा गांधी सेवा प्रेरक भर्ती होनी थी, उसको भी भजनलाल सरकार ने बंद कर दिया है, निरस्त कर दिया है। प्रदेश में शांति एवं अहिंसा विभाग की तरफ से भी राजस्थान के सभी जिलों के राजस्व ग्रामों और शहरी क्षेत्र के वार्डों के लिए यह भर्ती होनी थी। तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी चौदह जून पर सोशल मीडिया पर स्कॉलरशिप योजना के लाभ रोकने को लेकर सरकार पर निशाने साधे थे। ओल्ड पेंशन वाला जो मामला है वो गलफांस बना हुआ है, क्योंकि लोकसभा या विधानसभा चुनाव को देखें तो पोस्टल बैलेट किस ओर गया है, भाजपा को ये सोचना पड़ रहा है। पोस्टल बैलेट जो कि सरकारी कर्मचारी वोट देते हैं, तो सीएम चाहती हैं चाहते हैं कि गहलोत सरकार के शासनकाल में लागू हुई ओल्ड पेंशन स्कीम को बदला जाए। इससे करीब साढ़े सात लाख सेवारत और करीब चार लाख सेवानिवृत्त कर्मचारी जुड़े हुए हैं। अब इस सरकार को सरकार इस योजना को सीधे तो बंद नहीं करेगी, ऐसे में OPS और NPS के बीच की कोई राह चला तलाशी जा रही है। तो कहा जा रहा है आंध्र प्रदेश में जिस तरह से गारंटीड पेंशन सिस्टम GPS दिया जा रहा है, वैसे हो सकता है कि OPS और NPS के बीच में GPS एक एक मिक्स वेज टाइप बना दिया गया। इसमें कर्मचारियों को उनको आखिरी सैलरी का पचास फीसदी पेंशन के रूप में हर माह मिलेगा, लेकिन उन्हें NPS की तर्ज पर सेवा काल में अंशदान भी देना होगा। इसके अलावा राजीव गांधी शहरी ग्रामीण ओलंपिक योजना, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना और स्मार्टफोन दिए जाने वाली योजनाएं भी बंद हो रही हैं। आपको क्या लगता है इन योजनाओं को लेकर, जिसमें बिजली की सब्सिडी वाला मामला था, किसानों को तमाम चीजें, आपके अनुसार और कौन सी योजनाओं पे क्या होना चाहिए और इन योजनाओं पे जो सरकार ने किया है बदलाव, उसको लेके आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।